आपने कौन कौन सी गलतियाँ की होंगी। अगर आप अपनी गलती फाइंड नहीं कर पा रहे हो कि यार मुझे पता नहीं क्या मिस्टेक मेरी हुई है जिसकी वजह से मेरा जो फॉर्म है रिजेक्ट कर दिया गया बैंक की तरफ से ऑफिशियली। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। मेरे दोस्त, अगर ड्राइविंग लाइसेंस का इस्तेमाल करके आपने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया हुआ था अपने Permanent address को चेंज करने के लिए एसबीआई बैंक अकाउंट में, लेकिन यहाँ पे आपकी रिक्वेस्ट जो है एक्सेप्ट नहीं की गई, या फिर कह सकते हो बैंक की तरफ से आपका जो फॉर्म है पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया गया, डिक्लाइन हो गई है आपकी रिक्वेस्ट। अब आप सोच रहे हो कि यार आखिरकार मैंने तो अच्छा खासा फॉर्म भरा हुआ था, सही सही तरीके से भरा हुआ था, डॉक्यूमेंट भी लगाए थे, लेकिन फिर क्यों मेरी रिक्वेस्ट जो है यहाँ पर डिक्लाइन कर दी गई, क्यों रिजेक्ट कर दी गई, आपको नहीं पता। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड कि आपने क्या मिस्टेक की होगी और अब आपको सही तरीके से कैसे फॉर्म भरना है। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताऊंगा कि अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस के आधार पर अपना जो है Permanent address चेंज करवाना चाहते हो फ्रेंड, तो आपके ड्राइविंग लाइसेंस में वो एड्रेस होना चाहिए जो कि आप Permanent address में यहाँ पे अपडेट करना चाहते हो अपने बैंक अकाउंट में। तो ये तो थी बेसिक सी बात जो कि मैं आपको बता दिया हूँ, जो कि होना ही चाहिए, जो कि बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। अब बात करते हैं कि आखिरकार हमने क्या मिस्टेक की होंगी। चलिए तो चलते हैं अब फॉर्म की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग चुपके से वीडियो देख लेते हो किंतु चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे हो, सपोर्ट कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड, अगर आप अपने अकाउंट का Permanent address यहाँ पे चेंज करना चाहते हो ड्राइविंग लाइसेंस का इस्तेमाल करके, तो आपने यहाँ पे इस फॉर्म को फिल किया हुआ था, लेकिन गलती से आपका ये जो फॉर्म है रिजेक्ट कर दिया गया है बैंक की तरफ से ऑफिशियली। आखिरकार ये आपका फॉर्म जो है क्यों बैंक ने यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया गया है, आपने कौन-कौन सी गलतियाँ की होंगी। अगर आप अपनी गलती फाइंड नहीं कर पा रहे हो कि यार मुझे पता नहीं क्या मिस्टेक मेरी हुई है जिसकी वजह से मेरा जो फॉर्म है रिजेक्ट कर दिया गया बैंक की तरफ से ऑफिशियली, या फिर कह सकते हो कि मैंने अप्लाई किया हुआ था ड्राइविंग लाइसेंस के साथ ताकि मेरा जो Permanent address है वो चेंज हो सके, लेकिन यहाँ पे अभी तक मेरी रिक्वेस्ट जो है एक्सेप्ट नहीं की गई है। काफ़ी टाइम हो गया, काफ़ी वक्त हो गया। तो फ्रेंड मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने ज़रूर कोई मिस्टेक की होगी, इसलिए हो सकता है कि आपको इतना ज़्यादा टाइम लग गया है, या फिर हो सकता है कि आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया गया हो और आपको पता ही ना चला हो। तो सिंपल है मैं फ्रेंड आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने कौन कौन सी गलतियाँ की होंगी, इसलिए आपका ये फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिया गया होगा। और सिंपल वे में आपको आज मैं बताऊँगा फ्रेंड, पूरा फॉर्म फिल करके बताऊँगा कि कैसे आपको फिल करना है बहुत आसान तरीके से। देखिए, आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है फ्रेंड, सबसे पहले आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना यार, वीडियो को लाइक कर लेना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सपोर्ट कर लो यार, सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। और मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए बैंक से फॉर्म भी लाता रहता हूँ, और आपको पता है बैंक से फॉर्म लाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इतनी जल्दी वो लोग फॉर्म देते नहीं है। तो आखिरकार अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे फिल करना है सही वे में, और एक जो फिल करने वाला जो बंदा होता है वो कौन कौन सी गलतियाँ कर देता है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं मैंडेटरी ऑप्शंस की, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि हर कोई भरता ही भरता है। इस फॉर्म को भरने के लिए सबसे पहले होता है बेसिक इन्फॉर्मेशन वाला स्लॉट, जो कि हम लोग भरते ही भरते हैं। तो चलिए हम लोग इसको फिल करते हैं। यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है क्या बैंक। अब देखिए हम लोग गलती क्या कर देते हैं, यहाँ पे बैंक का नाम डाल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं भाई, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। लेकिन बैंक का नाम हम डालते वक्त करते क्या है कि इसमें स्पेलिंग मिस्टेक्स कर देते हैं, जिसके कारण होता क्या फ्रेंड कि हम कट्टा पिट्टी हो जाते हैं, और कट्टा पिट्टी होने की वजह से हमारा जो फॉर्म है वो भी रिजेक्ट हो जाता है। उसके जस्ट आ गया था ब्रांच। अब देखिए ब्रांच हम लोग क्या गलती कर देते हैं भाई, ब्रांच का मतलब क्या है, हम लोग फिर से यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिख देते हैं, यानी अपना बैंक का नाम डाल देते हैं। लेकिन आपको ऐसी गलती नहीं करनी फ्रेंड, आपको यहाँ पे उस ब्रांच का लोकल एड्रेस डालना है जहाँ पे आपका अकाउंट खुला हुआ है, जहाँ से आपने फॉर्म लिया हुआ है फ्रेंड, वहाँ उस ब्रांच का लोकल एड्रेस आपको यहाँ पे फिल कर देना है। आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, अगर आप यहाँ पे कुछ और फिल करोगे तो आपका जो फॉर्म है वो गलत हो जाएगा। उसके जस्ट आगे आता है क्या, डेट। अब देखिए डेट हम लोग क्या करते हैं भाई, जैसे मान लीजिए कि अभी हम अपनी बैंक ब्रांच गए और हमने तुरंत क्या किया, अपना डेट डाल दिया। तो भाई आपको यहाँ पे तुरंत अपनी डेट नहीं डालनी है, आपको डेट उस दिन की फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म जो है अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। अगर आप पहले की डेट डाल दोगे फ्रेंड तो होगा क्या भाई, सीधी बात है, होगा ये कि आपको वो डेट काटनी पड़ेगी, फिर आपको उसी दिन की डेट यहाँ पे फिल करनी पड़ेगी जिस दिन आप ये फॉर्म जो है अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करोगे। और कट्टा पिट्टी की वजह से आपको पता है कि भाई बैंक जरा से भी कट्टा पिट्टी यहाँ पे स्वीकार नहीं करता, वो तुरंत आपका फॉर्म ही रिजेक्ट कर देता है। उसके जस्ट नीचे आता है क्या, first applicant name and second applicant name. अब क्या है भाई, first applicant name second applicant name, भाई वो कुछ लोग बहुत समझदार होते हैं, वो ये समझते हैं कि पहले हमको क्या करना है, यहाँ पे अपने नाम का आगे का नाम लिखना है, उसके जस्ट नीचे क्या लिखना है, उसके पीछे का नाम लिखना है। नहीं कह सकते हो जैसे मेरा नाम पवन कुमार है तो यहाँ पे मैं पहले पवन लिखूंगा और नीचे क्या लिख दूंगा, कुमार। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड, आप लोग गलत सोच रहे हो। करना क्या है, देखिए सबसे पहले इसका मतलब क्या है हम लोग वो समझते हैं। इसका मतलब होता है कि अगर आपका खाता ज्वाइंट है, यानी कह सकते हो किसी के साथ जुड़ा हुआ है, तो सिंपल हमें करना क्या है, पहले आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है, उसके नीचे जस्ट उस पर्सन का नाम आएगा जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है। अगर आपका खाता जुड़ा हुआ नहीं है, सेल्फ खाता है, सिंगल खाता है, तो आपको केवल यहाँ पे अपना नाम लिखना है, उसके जस्ट नीचे उस पर्सन का नाम आएगा जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है। अगर आपका खाता जुड़ा हुआ नहीं है तो आपको सिंपल हमें क्या करना है, इस पोर्शन को खाली छोड़ देना है। उसके जस्ट नीचे आता है क्या, अकाउंट नंबर। अब देखिए अकाउंट नंबर तो भाई आपकी पासबुक में दिया गया होगा, सीधी सी बात है, अकाउंट नंबर आपकी पासबुक में दिया गया है, लेकिन हम लोग क्या कर देते हैं, गलती कर देते हैं न्यूमेरिक को फिल करने में। अब जैसे मान लीजिए भाई क्या गलती कर दी, सात की जगह आठ लिख दिया, आठ की जगह नौ लिख दिया। तो फ्रेंड आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको बहुत सोच समझ के जब आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर फिल करो तो आपको दो बार चेक कर लेने हैं बाकायदा कि आप यहाँ पर सही फिल किए हो कि नहीं किए हो। उसके जस्ट बगल में आता है मोबाइल नंबर। अब देखिए मोबाइल नंबर में हम लोग गलती क्या कर देते हैं भाई, मोबाइल नंबर में जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर कोई मोबाइल नंबर डाल दिया। अब कोई भी मोबाइल नंबर डालने का मतलब क्या है भाई कि आप यहाँ पर पूरी पूरी मिस्टेक कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पे आपको वही मोबाइल नंबर डालना है जो कि आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड है। अगर आप कोई भी मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल दोगे फ्रेंड तो यहाँ पे हंड्रेड टेन परसेंट होगा क्या कि पहली बात तो आपके मैसेज आना बंद हो जाएंगे, और अगर आपका जो फॉर्म है आपके मोबाइल नंबर से वेरीफाई किया गया, यानी कह सकते हो आपका अकाउंट खोला गया वहाँ पे, तो फ्रेंड होगा क्या कि आपका मोबाइल नंबर मैच नहीं खाएगा, डिसमैच्ड हो जाएगा और पूरी तरीके से, इसलिए सीधी बात है वो कह देगा कि यार पता नहीं किसका फॉर्म है क्या है, मोबाइल नंबर ही मैच नहीं खा रहा है, और वो आपको क्या करेगा, आपका फॉर्म भी रिजेक्ट कर देगा, हटा देगा आपका फॉर्म। फिर आप परेशान हो जाओगे यार मेरी तो रिक्वेस्ट अभी तक एक्सेप्ट नहीं की गई, फिर आप कहोगे। तो फ्रेंड आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कौन कौन सी गलतियां नहीं करनी है बेसिक इन्फॉर्मेशन में फिल करते वक्त। तो ये तो था हमारा बेसिक इन्फॉर्मेशन वाला पार्ट जो हम फिल कर चुके हैं। अब आते हैं अपनी प्रॉब्लम पर। भाई प्रॉब्लम क्या है हमारी, प्रॉब्लम है, हम address चेंज करना चाहते हैं, कौन सा परमानेंट address चेंज करना चाहते हैं, काहे का इस्तेमाल करके भाई, ड्राइविंग लाइसेंस का इस्तेमाल करके। तो सिंपल है, मैं आपको यहाँ पर टिक कर देना है। और देखिए परमानेंट address अगर आपको चेंज करना है ड्राइविंग लाइसेंस का इस्तेमाल करके, तो हम थोड़ा सा ड्राइविंग लाइसेंस के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस में जो address होना चाहिए फ्रेंड, वो आपका परमानेंट address ही होना चाहिए जो कि आप अपने बैंक अकाउंट में लगाना चाहते हो। ऐसा नहीं है कि आपके ड्राइविंग लाइसेंस में कोई और address पड़ा है और आप यहाँ पर कोई और address वाला लगा रहे हो फ्रेंड, तब भी मिस्टेक हो जाएगी, तब भी गलती हो जाएगी, तब भी आपका जो बैंक है वो आपके address को स्वीकार नहीं करेगा। मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, इसलिए आपको यहाँ पे फोकस करना है। तो अब यहाँ पे आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना फ्रेंड। अगर आप लिखना चाहो यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस का address वगैरह तो आप लिख सकते हो, नहीं लिखना चाहो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपको फोटोकॉपी लगानी ही पड़ेगी। अब सिंपल वे में आपको पीछे की ओर आ जाना है भाई। पीछे की ओर क्या है, यहाँ पे देखिए हम लोग क्या गलती कर देते हैं, यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट पोर्शन है, यहाँ पे लिखा हुआ फर्स्ट account holder signature. अब होता क्या भाई, हम लोग को अपने सिग्नेचर ही पता नहीं होते हैं, या फिर कह सकते हो कि आपने जल्दबाजी में कुछ भी सिग्नेचर कर दिए। क्यों भाई, हम लोग होशियार हैं, कुछ भी सिग्नेचर कर दिए आपने, फिर बाद में कहो कि यार मेरी तो जो है रिक्वेस्ट एक्सेप्ट ही नहीं की गई है, मेरी तो अभी तक मेरी सर्विस तो यार एक्टिव ही नहीं हुई है, या फिर कह सकते हो कि मेरी तो प्रॉब्लम सॉल्व ही ना हुई है। तो फ्रेंड आपको यहाँ पर वही सिग्नेचर करने हैं जो कि आपके अकाउंट में लगे हुए हैं, बहुत सोच समझ के। अगर आप अपने सिग्नेचर भूल गए हो तो आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, आपको आपके मैनेजर के पास जाना है, बैंक मैनेजर के पास नहीं जाना है फ्रेंड, ऑपरेशनल मैनेजर के पास जाना है और वहाँ कहना है कि सर मैं अपने सिग्नेचर भूल चुका हूँ, प्लीज़ मेरे अकाउंट को लॉगिन करके मुझे मेरे सिग्नेचर बता दीजिए। तो वो बंदा क्या करेगा, आपके सिग्नेचर बता देगा। बस आपको आपके साथ लीगल डॉक्यूमेंट लेकर जाना पड़ेगा, जैसे कि आपकी पासबुक हुआ है ना, आपका आधार कार्ड हुआ, कुछ भी लेकर आप जाओगे तो वो पता लगा लेगा कि भाई ये आप ही हो जो आपके सिग्नेचर जानने की कोशिश कर रहा है। तो सिंपल है, मैं आपको आपके सिग्नेचर बता दिए जाएंगे और आपको यहाँ पर वही सिग्नेचर करने हैं जो कि आपके बैंक अकाउंट में लगे हुए हैं। उसके जस्ट आगे आता है सेकंड account holder signature. अब इसका मतलब क्या है, देखिए सेकंड account holder signature का मतलब यह है कि यहाँ आपको सिग्नेचर नहीं करने हैं अपने, अपने सिग्नेचर आप कर दोगे तो फॉर्म मिस्टेक हो जाएगा, गलती हो जाएगी भाई। यहाँ पे उसके सिग्नेचर आएंगे जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है, जैसा कि मैं स्टार्टिंग में बताया हुआ था। अगर आपका खाता जुड़ा हुआ है तो आपको उसके सिग्नेचर लेना भी कंपलसरी है। अगर आपका खाता जुड़ा हुआ है फ्रेंड तो आप उस पर्सन की मर्जी के बिना आप अपने अकाउंट में कुछ भी हेर बदल नहीं कर पाओगे, तो इसलिए आपको उसके सिग्नेचर लेना यहाँ पे कंपलसरी हो जाएगा। अगर आपका खाता सेल्फ खाता है, सिंगल खाता है, केवल आपका ही खाता है, तो सिंपल है मैं आपको ये पोर्शन खाली छोड़ देना है क्योंकि आप यहाँ पे सिग्नेचर कर चुके हो। अब आते हैं क्या डॉक्यूमेंट्स पर। भाई डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लगेंगे, तो सिंपल है मैं आपको करना क्या है, ये फॉर्म तो आपका फिल हो चुका है, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। ज़्यादा दिमाग लगाओगे फ्रेंड तो आप फॉर्म गलत कर लोगे और आपको पता है अगर फॉर्म गलत हो गया तो बैंक वाले बहुत नचाते हैं। इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका टाइम वेस्ट हो फ्रेंड। आपको सिंपल में करना क्या है, आप कुछ नहीं करना, आपको ड्राइविंग लाइसेंस की एक फोटोकॉपी लेनी है, एक ओरिजिनल भी लेकर आप चले जाइए, कोई दिक्कत नहीं। अगर वो देखेंगे तो आप उनको दिखा दीजिएगा, लीजिए भाई ये मेरा ओरिजिनल है। पहले बात तो फोटोकॉपी की ले लेनी है आपको ड्राइविंग लाइसेंस की, एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी ले लीजिए, अगर है तो ले लीजिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। आपको ड्राइविंग लाइसेंस के लिए यहाँ पर कंपलसरी है। उसके बाद आपको आपकी पासबुक की फोटोकॉपी लेनी है। सिंपल है, मैं अटैच करना है और अटैच करने के बाद क्या करना है, आपको ये फॉर्म जो है आपके ऑपरेशनल मैनेजर को दे देना है। कहना सर मेरा जो है यहाँ पे परमानेंट address चेंज कर दीजिए ड्राइविंग लाइसेंस के बेसिस पर। तो सिंपल है, मैं आपका जो address है वो चेंज हो जाएगा। मैं आशा करता हूँ फ्रेंड कि आज की वीडियो आपको पसंद आएगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। Thank you so much.